Friends, welcome to forex gold and silver analysis. दोस्तों आप लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा और वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे व्हाट्सएप चैनल का लिंक दिया हुआ है, आप लोग लिंक क्लिक करके व्हाट्सएप चैनल ज्वाइन कीजिएगा। मार्केट आवर्स पे गोल्ड और सिल्वर के रिगार्डिंग अपडेट्स व्हाट्सएप पे मिलता रहेगा। और दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है, आप लोग लाइक कमेंट और शेयर करके हम लोगों को मोटिवेट भी करते रहिएगा। दोस्तों अभी हम लोग गोल्ड और सिल्वर के मूवमेंट को समझने के लिए डॉलर इंडेक्स का एनालिसिस कर लेते हैं। इंडेक्स के डेली चार्ट पे हम लोग देख सकते हैं आज के ट्रेडिंग सेशन में डॉलर इंडेक्स में गैप अप ओपनिंग दिखा। और दोस्तों at the time of recording this video dollar index एक सौ पाँच पॉइंट उन्नीस के पास ट्रेड कर रहा है। और उसी हिसाब से दोस्तों एक सौ पाँच का लेवल जो पहले प्राइस के लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस बना हुआ था, ये अभी प्राइस के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट बन गया है। और उसी हिसाब से दोस्तों आने वाले समय में अगर प्राइस एक सौ पाँच के ऊपर सस्टेन करता है तब जो है डॉलर इंडेक्स में स्ट्रॉन्ग अपमूव दिख सकता है। और उसी हिसाब से दोस्तों गोल्ड और सिल्वर में और भी ज़्यादा करेक्शन दिख सकता है। और दोस्तों आने वाले समय में अगर डॉलर इंडेक्स एक सौ पाँच का इंपॉर्टेंट सपोर्ट ब्रेक कर देता है तब जो है डॉलर इंडेक्स में फिर से डाउनफॉल दिख सकता है और उसी हिसाब से गोल्ड और सिल्वर में फिर से अपमूव दिख सकता है। और दोस्तों हम लोगों ने गोल्ड और सिल्वर के फंडामेंटल एनालिसिस के वीडियो में डिटेल्स में डिस्कस किया है और उसी हिसाब से दोस्तों आप लोग उस वीडियो को चेकआउट ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों आप लोगों में से कुछ दोस्तों ने रिक्वेस्ट किया है पहले फॉरेक्स गोल्ड का एनालिसिस करना है और उसके बाद फॉरेक्स सिल्वर का एनालिसिस करना है। और उसी हिसाब से दोस्तों अभी हम लोग पहले फॉरेक्स गोल्ड का एनालिसिस कर लेते हैं और उसके बाद फॉरेक्स सिल्वर का एनालिसिस करते हैं। फॉरेक्स गोल्ड के डेली चार्ट पे हम लोग देख सकते हैं फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन में गोल्ड में स्ट्रॉन्ग डाउनफॉल दिखा। और दोस्तों at the time of recording this video forex gold double two nine five के पास ट्रेड कर रहा है। और उसी हिसाब से दोस्तों डबल टू एट जीरो का लेवल प्राइस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट बना हुआ है। और दोस्तों डेली चार्ट पे हम लोग देख सकते हैं टू थ्री टू जीरो प्राइस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस बन गया है। और उसी हिसाब से दोस्तों आने वाले समय में अगर price double two eight zero का इंपॉर्टेंट सपोर्ट ब्रेक कर देता है और इसके नीचे सस्टेन करता है तब जो है फॉरेक्स गोल्ड में मेजर करेक्शन दिख सकता है।
और दोस्तों आने वाले समय में अगर प्राइस फिर से टू थ्री टू ज़ीरो का इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस ब्रेक कर देता है और इसके ऊपर सस्टेन करता है तब जो है फिर से गोल्ड में स्ट्रॉन्ग अपमूव दिख सकता है। और उसी हिसाब से दोस्तों डबल टू एट ज़ीरो और टू थ्री टू ज़ीरो का लेवल फॉरेक्स गोल्ड के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है। दोस्तों फॉरेक्स गोल्ड के फोर आवर के चार्ट पे हम लोग देख सकते हैं double two eight zero price के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट बना हुआ है। डबल टू एट ज़ीरो के नीचे डबल टू फोर ज़ीरो का लेवल भी प्राइस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट बना हुआ है। और उसी हिसाब से दोस्तों आने वाले समय में अगर price double two eight zero का इंपॉर्टेंट सपोर्ट ब्रेक कर देता है और इसके नीचे फोर आवर के चार्ट पे स्ट्रॉन्ग बेरिश कैंडल फॉर्म करता है तब जो है हम लोग लोअर लेवल पे डबल टू फोर ज़ीरो के लेवल के लिए ट्रेल कर सकते हैं। और दोस्तों आने वाले समय में अगर price double two four zero का इम्पोर्टेंट सपोर्ट भी ब्रेक कर देता है तब जो है हम लोग लोअर लेवल पे डबल टू डबल ज़ीरो के लेवल के लिए ट्रेल कर सकते हैं। दोस्तों जैसे कि हम लोगों ने फंडामेंटल एनालिसिस के वीडियो में डिस्कस किया है, ट्वेल्थ जून को सी पी आई का डेटा आने वाला है, उसके बाद इंटरेस्ट रेट्स का भी डिसीजन आने वाला है। और उसी हिसाब से दोस्तों ट्वेल्थ जून का ट्रेडिंग सेशन गोल्ड और सिल्वर के लिए बहुत ही क्रूशियल होने वाला है। और उसी हिसाब से दोस्तों depending on the outcome of the data gold और सिल्वर में मेजर डाउनफॉल या स्ट्रॉन्ग अपमूव दिख सकता है। इसीलिए दोस्तों स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ और प्रॉपर मनी मैनेजमेंट के साथ गोल्ड और सिल्वर में ट्रेड करना सेफ रहने वाला है। और दोस्तों टू थ्री टू ज़ीरो के ऊपर टू थ्री फोर फाइव और टू थ्री फोर फाइव के ऊपर टू थ्री सिक्स ज़ीरो का लेवल प्राइस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस बना हुआ है। और उसी हिसाब से दोस्तों आने वाले समय में अगर प्राइस डबल टू एट zero के ऊपर सस्टेन करता है तब जो है हम लोग हायर लेवल पे टू थ्री टू ज़ीरो के लेवल के लिए ट्रेल कर सकते हैं। और दोस्तों आने वाले समय में अगर price two three two zero के भी ऊपर सस्टेन करता है तब जो है हम लोग फिर से हायर लेवल पे टू थ्री फोर फाइव से टू थ्री सिक्स ज़ीरो के लेवल के लिए आने वाले समय में ट्रेल कर सकते हैं। तो ये रहा दोस्तों फॉरेक्स गोल्ड का कंप्लीट एनालिसिस। अभी हम लोग फॉरेक्स सिल्वर का एनालिसिस कर लेते हैं। तो फॉरेक्स सिल्वर के डेली चार्ट पे हम लोग देख सकते हैं लास्ट फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन में सिल्वर में स्ट्रॉन्ग डाउनफॉल दिखा।
और दोस्तों at the time of recording this video silver two nine three six के पास ट्रेड कर रहा है। और उसी हिसाब से दोस्तों फॉरेक्स सिल्वर के डेली चार्ट पे हम लोग देख सकते हैं अट्ठाईस पॉइंट अस्सी से उनतीस डॉलर का जो रेंज है ये प्राइस के लिए इम्पोर्टेंट सपोर्ट जोन बन गया है। और दोस्तों फॉरेक्स सिल्वर के डेली चार्ट पे हम लोग देख सकते हैं तीस डॉलर प्राइस के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस बन गया है। और उसी हिसाब से दोस्तों आने वाले समय में अगर प्राइस अट्ठाईस पॉइंट अस्सी से उनतीस डॉलर का जो रेंज है ये अगर ब्रेक कर देता है और इसके नीचे डेली बेसिस पे स्ट्रॉन्ग बेरिश कैंडल फॉर्म करता है तब जो है फॉरेक्स सिल्वर में स्ट्रॉन्ग डाउनफॉल दिख सकता है। और उसी हिसाब से दोस्तों आने वाले समय में अगर अट्ठाईस पॉइंट अस्सी का इंपॉर्टेंट सपोर्ट ब्रेक हो जाता है तब जो है सिल्वर लोअर लेवल पे अट्ठाईस पॉइंट पचास से अट्ठाईस डॉलर के लेवल पे भी जा सकता है। दोस्तों हम लोगों ने प्रीवियस वीडियोस में भी डिस्कस किया है अट्ठाईस डॉलर सिल्वर के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। और उसी हिसाब से दोस्तों आने वाले समय में अगर अट्ठाईस डॉलर का इंपॉर्टेंट सपोर्ट ब्रेक हो जाता है और इसके नीचे डेली बेसिस पे बेरिश कैंडल फॉर्म होता है तब जो है सिल्वर आने वाले समय में लोअर लेवल पे छब्बीस डॉलर के लेवल पे भी जा सकता है। और दोस्तों फॉरेक्स सिल्वर के डेली चार्ट पे हम लोग देख सकते हैं तीस डॉलर प्राइस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस बन गया है। और उसी हिसाब से दोस्तों आने वाले समय में अगर प्राइस तीस डॉलर का इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस ब्रेक कर देता है और इसके ऊपर डेली बेसिस पे स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल फॉर्म करता है तब जो है सिल्वर में फिर से स्ट्रॉन्ग अपमूव दिख सकता है। और उसी हिसाब से दोस्तों आने वाले समय में अगर तीस डॉलर का इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस ब्रेक हो जाता है तब जो है प्राइस तीस पॉइंट सेवेंटी से इकतीस डॉलर के लेवल पे भी जा सकता है। और दोस्तों अगर आने वाले समय में इकतीस डॉलर का इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस भी ब्रेक हो जाता है तब जो है हम लोग हायर लेवल पे इकतीस पॉइंट पचास से बत्तीस डॉलर के लेवल के लिए स्विंग और पोजिशनल ट्रेडिंग के पर्सपेक्टिव से ट्रेड प्लान कर सकते हैं। दोस्तों फॉरेक्स सिल्वर के फोर आवर के चार्ट पे हम लोग देख सकते हैं उनतीस पॉइंट पचास प्राइस के लिए रेजिस्टेंस बन गया है। दोस्तों उनतीस पॉइंट पचास के ऊपर तीस प्राइस के लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस बन गया है। और दोस्तों फॉरेक्स सिल्वर के फोर आवर के चार्ट पे हम लोग देख सकते हैं अट्ठाईस पॉइंट अस्सी से उनतीस का जो रेंज है ये प्राइस के लिए इम्पोर्टेंट सपोर्ट जोन बन गया है। और दोस्तों अट्ठाईस पॉइंट अस्सी के नीचे अट्ठाईस पॉइंट पचास और अट्ठाईस पॉइंट पचास के नीचे अट्ठाईस डॉलर प्राइस के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट सपोर्ट बना हुआ है। और उसी हिसाब से दोस्तों आने वाले समय में अगर प्राइस उनतीस पॉइंट पचास के ऊपर सस्टेन करता है और इसके ऊपर फोर आवर के चार्ट पे बुलिश कैंडल फॉर्म करता है, तब जो है हम लोग लोअर लेवल पे स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस लगा के हायर लेवल पे थर्टी डॉलर और थर्टी डॉलर के ऊपर थर्टी पॉइंट फिफ्टी से थर्टी वन डॉलर के लेवल के लिए ट्रेल कर सकते हैं। और उसी हिसाब से दोस्तों आने वाले समय में अगर प्राइस अट्ठाईस पॉइंट अस्सी से उनतीस डॉलर का जो इम्पोर्टेंट सपोर्ट जोन है ये अगर ब्रेक कर देता है, तब जो है हम लोग उनतीस पॉइंट पचास के पास स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस लगा के लोअर लेवल पे अट्ठाईस पॉइंट पचास से अट्ठाईस डॉलर के लेवल के लिए ट्रेल कर सकते हैं। दोस्तों जैसे कि हम लोगों ने फंडामेंटल एनालिसिस के वीडियो में भी डिस्कस किया है, ट्वेल्थ जून को मेजर डेटा आने वाला है और उसी हिसाब से दोस्तों स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ और प्रॉपर मनी मैनेजमेंट के साथ ट्रेड प्लान करना सेफ रहने वाला है। आशा करता हूं आज के एनालिसिस आप लोगों को अच्छा लगा होगा। Thanks for watching the video.